जय जिनिंद्र कुप वित्मनीशा में आप सबका स्वागत हैं अभी विंटर सीजन आ रहा है और हमारे लिए ड्राइफूट बहुत हेल्दी रहते हैं तो आज हम बनाएंगे ड्राइफूट चिकी जिसके लिए मैंने लिया है वन कप शुगर कुछ पिस्ता के दोदोपीस कर लिए हैं काजू के दोदोपीस कर लिए हैं काडमोम पाउडर और बेबी ब्राइफूट की केसर लिए हैं सेफ्रन ये काफी ब्राइफूट की आती है मैं बेबी ब्राइफूट की यूज कर रही हूं तो इन सब को हम जाए फूट को पहले रोस्ट करेंगे सबसे पहले हम क काच्यू हमारे रोस्ट हो गए है इनको मैं निकाल लोगी सेम प्रोफिक से मैं आलमंड को भी रोस्ट करें हो आलमंड दी हमारे रोस्ट हो चुके है इनको भी हम निकाल लेंगे अब ड्राइफुट चिकी बनाने के लिए मैं सबसे पहले कड़ाई में थोड़ा सा घी डालोंगी थोड़ा सा ही के कड़ाई हमारी चिकनी हो जाए ग्रीस करते हैं और अब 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 एक्स्ट्रा घी होगा वह मैं निकाल लोंगी अब इसमें मैं शुगर एड़ कर दूंगी और स्लो फ्लेम पर हमें करमलाइस करनी है शुगर को इसमें पानी और एड़ने ही करना है यह धीरे-धीरे मैं होती रहेगी चिनी कंटिन्यू इसको हिलाना पड़ेगा अब देख सकते हैं चिनी मैल्ड हो रही है बसी सी तरह मैं इसको कंटिन्यू हिलाओंगी अब प्रोसेस हमारा फास्ट रहेगा चिनी करमलाइस हो चुकिया है इसमें हमारे टू पीस किये वे रॉस्टेड आलमंड पीस डालेंगी कुछ कुछ कैसर नट्स और कुछ पीस्टा डालेंगे इसको तुना हाथ पास्ट रखके हमें घुमाना है और मैंने पॉल से थोड़ा ग्रीस करके रखता है उसके आप हम फैला देंगे इस पर हम थोड़ा सेप्टन के लिए कुछ पंखुणिया एड कर देंगे और उपर से थोड़ा सा आपके जब गरम है सेट हो रहा है तभी हम पीस्ता भी डाल देंगे उनको आप बारी करके भी लगा देंगे तभी हम इसमें इसमें लगा देंगे फी ठंडी होने से इजीले शेप में कटिंग हो जाएगी द्राइफूट चीकी में हमारी तयार है और विंटर में तो यह अच्छे भी रहती है आप इसमें अपने मन पसंद द्राइफूट डाल के खा सकते हैं अब आप देख सकते हैं अब आप देख सकते हैं इसमें बटर पेपर यूज नहीं चाहिए वह इसमें चिपक जाता है और पानी एड करना नहीं है केरमलाइज होते ही हमें इसको फास्ट प्रोसेस में डाल देना है पहले से हम ग्रीस करके रखेंगे बहुत ही इज़ी और बहुत ही आराम से बन जाती है कम समय में तो बनाके खाईए और अपने अनुपर कमेंट के जरिये मेरे को बताईए कैसी लगी मेरी रेसेपी मेरे मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब के दिए बेल आइकोन को प्रेस कारना मत भूले ताकि मेरे आने वाली नए रेसेपी के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले मेरे निसान लगा है वहां से यह ग्रैक करेंगे प्रेस और यह ग्रैक हो जाएगा अदब क्रिस्पी लग रहा है यह जो ड्राइ पुची की जो है हम इसको चॉकलेट में भी क्रश करके हम उसमें एड करेंगे तो वह बहुत अच्छे बनती है मैं मेरे नेक्स रेसेपी में यह दिखाने वाली हो कि इसको हम कैसे चॉकलेट में एड कर सकते हैं जुची की जो है जो हम यह जो हम एड कर सकते हैं